तो फाइनली दोस्तो फ्लिपकार्ट का बॉक्स आ चुका है जिसके अंदर है दोस्तो Poco M3 मैंने पहले सेल से इसे पॉचेस किया था तो आज मैं इसका अन्बॉक्सिंग हैंड्स ओन एक्स्पिरियेंस आपके शेयर करूँगा और मेरे पास दोस्तो यहाँ पर से Redmi का 9 पावर भी है तो इसके साथ भी एक छोटा सा comparison भी आपको करके बता दूँगा वैसे detail comparison अल्रेडी चाइनल पर है तो जा करके देख सकते हैं तो आएए दोस्तो जल्दी से हम करते हैं इसके seal को open और देखते हैं अंदर हमें क्या मिलता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले हमारा invoice है जहाँ पर दोस्तों कर प्राइसिंग में आपको दिखाओं तो 9,999 मैंसन है क्योंकि मैंने इसे पहले sales से purchase किया था 1,000 का discount था ICICI के credit card से normally इसका price 11,000 है जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों दो variant में यह आपको मिलता है तो आप देख सकते हैं दोस्तों yellow accent के साथ आपको यह box देखने को मिलता है उपर के तरब Poco की branding है M3 यहाँ पर इसका model number है India's number one quality smartphone brand यहाँ पर देखने को मिलता है बाकी यहाँ पर 6000 mh की battery है और यहाँ पर made in India की branding देखने को मिलती है पीछे के बाद जो दोस्तों और भी technical features देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर मैंने इसे order किया था 6GB, 64GB वाला variant 6128 भी आपको देखने को मिलता है बट 664 I think more than enough है तो चलिए जल्दी से इसके seal को हम break करते हैं और देखते हैं अंदर हमें क्या-क्या मिलता है तो सबसे पहले दोस्तों एक और box मिल जाता है जिसके अंदर यहाँ पर आपको मिलता है SIM ejector pin, एक paperwork भी आपको देखने को मिल जाता है हलाकि इसको कौन ही पढ़ता है तो चलो इसे side रखते हैं, बाकी यहाँ पर दोस्तों आपको मिलता है एक transparent TPU case जिसकी quality अच्छी है और यह है दोस्तों, finally हमारा smartphone आप में से काफी लोगों ने comment किया था कि भाई yellow वाला मंगवाओ तो मैंने yellow वाला ही मंगवाया है, तो इस बात पर या like तो बनता है बाकी इसकी खुबसूरती और बाकी सारी जो भी इसके specification है, उसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे तो चलो इसे फिलाल side रखते है, on करके इसके अलावा दोस्तों अंदर के तरप आप देख सकते हैं, type C का आपको cable मिल जाता है यही पर दोस्तों आपको मिल जाता है एक travel adapter, जहां पर आपको maximum 22.5 watt का support मिल रहा है बड़ यह जो smartphone है, यह 18 watt के maximum charging speed को support करता है तो चलो यह सारे चीजों को हम side रखते हैं, smartphone को on करते हैं, test कर लेते हैं और बाकी इसके features के बारे में आपको बताते हैं तो यह है दोस्तो, finally Poco M3 जो कि आप देख सकते हैं, yellow color वाला मैंने purchase किया था और यहां पर थोड़ी सी बड़ी सी branding आपको मिलती है, बट हाँ चलो cool लगता है बाकी आप बताना कि आपको कैसा लगा, और यह yellow color मुझे थोड़ा सा taxi type का feel करा रहा है बट यार इसकी जो यहां पर आपको finishing मिल रही है, वो थोड़ी सी kind of leathery finish मिल रही है जिसके वज़े से यह hold करने का experience आपको और बहतरीन देगा, जो कि अच्छी बात है गिरने के chances काफी कम रहेंगे और यह जो smartphone हैं दोस्तों, यह लगबग आपको 200 gram के आसपास के weight segment में आपको मिलता है यहां पर 6000 image की battery देखने को मिलती है, और camera की बात करते हैं दोस्तों तो triple camera का support आपको मिल जाता है 48 megapixel का main camera है, 2-2 megapixel के यहां पर आपको depth और यहां पर macro sensors देखने को मिलते हैं यहां पर से दोस्तों wide lens नहीं दिया गया है तो इस चिच का धियान रखियेगा बाकी बड़ी सी Poco की branding देखने को आपको मिल जाती है और यह वाला पोर्सर पूरा तरिके से clean है बाकी दोस्तों यहां पर अगर हम बात करते हैं front की तो आप देख सकते हैं 6.53 इंचेस का आपको एक display मिलता है जहां पर corning का gorilla glass 3 का support है और उपर के तरब दोस्तों आप देख पाओगे कि एक notch आपको देखने को मिलता है जो कि थोड़ा सा पुराना भले ही लगता है बट अच्छा quality का यहां पर आपको देखने को मिल रहे display दोस्तों क्योंकि यह full HD IPS display है जहां पर आपको मिल जाता है लगबख 400 nits का brightness और brightness काफी जादा है जो कि आप देख सकते हैं धूप में आपको visibility का कोई भी परेशानी नहीं होगी बाकि top के तरफ दोस्तों यहां पर आपको मिलता है earpiece और साथी साथ यहां पर आपको 8 megapixel का selfie shooter मिलता है और pre-applied screen guard अल्रेड़ी यहां पर है तो यह थोड़े हद तक आपके smartphone का screen में scratches नहीं आने देगा जो कि अच्छी बात है यहीं पर दोस्तों left side की बात करते हैं तो यहां पर से sim लगाने का आपको option मिल जाता है और यहां पर triple slot आपको देखने को मिलता है यानि कि sim 1, sim 2, hd card आप लगा सकते है वैसे 64GB में UFS 2.1 का storage मिलता है और 128GB में UFS 2.2 का storage देखने को मिलता है तो काफी अच्छा रहेगा वैसे read and write speed में आपको दिखा दूँगा यहां पर दोस्तों main microphone है यहां पर से type C का port है यह speaker के outlet vents मिलते है साथी साथ दोस्तों यहां पर से power on off का key है और यहीं पर से आपको fingerprint scanner भी मिलता है इसका भी test में आपको करके दिखाऊंगा और साथी साथ यहां पर से volume up and down के key है इसके लाबा दोस्तों secondary noise cancellation है 3.5 mm jack है और साथी साथ दोस्तों यहां पर आपको मिल जाता है एक अलग सा speaker यानि कि dual stereo speaker का option मिलता है आयर sensor भी यहां पर आपको देखने को मिलता है तो घुमा फिरा करके दोस्तों यह चीज काफी हद तक अच्छा है इस price segment में और speaker की quality मैं यहां पर से आपको सुना देता हूँ अब यहां पर दोस्तों fingerprint scanner का test हम कर लेते हैं तो यहां पर से सबसे पहले lock कर लेता हूँ मैं touch किया खुल गया यहां पर से दुबारा lock करता हूँ touch किया खुल गया थोड़ा सा delay है लेकिन हाँ खुल जा रहा है आप जो की देख सकते हो अब चलो देख लेते हैं यहां पर से face unlock कैसा काम करता है तो यहां पर से मैंने इसको किया देख सकते हो एक सेकेंड का मतलब बहुत ही कम delay है और यह तुरन से यह device unlock हो जाता है तो हाँ face unlock और fingerprint fast हो सकता था बड़ चलो ठीक है अच्छे से यह respond कर रहा है अब यहां पर से दोस्तो अगर मैं आपको setting के अंदर ले जा करके about phone section में दिखा हो तो आप देख सकते हैं कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा यहां पर MIUI 12 out of the box मिल जाता है और latest android 10 पर यह run कर रहा है जो कि आप देख सकते हो तो यह चीज आपको अच्छा मिल जाता है अब जहां तक रही बात दोस्तो add की situation की तो as such यहां पर आपको adds नहीं मिलेगा बहुत कम देखने को मिलेगे लेकिन हाँ push notification यह सब आपको देखने को मिल जाएंगे और since यहां पर से दोस्तो Poco launcher देखने को मिलता है तो कुछ ऐसा अब दोस्तो सार value की बात करते हैं तो इंडिया के हिसाब से यह limit में आपको घबरानी की जरुवत नहीं है बाकि यहां पर से wide 1 L1 का certification out of the box देखने को मिल जाता है read and write speed की बात करते हैं तो यह काफी बहतरीन है क्योंकि UFS 2.1 का flash storage आपको देखने को मिलता है तो read and write speed काफी अ processor और यह processor का इस्तेमाल यहां पर से redmi के 9 power के अंदर भी किया गया था अब actual में मैं अगर आपको दिखाओ तो में भी आपको सायद से लग रहा होगा कि दोनों devices अलग अलग हैं बट अगर मैं आपको नजदीक से दिखाओ तो आप देख सकते हैं यह pattern के अलावा बाकी कोई कोई भी फरक नहीं है थोड़ा से यहां पर से camera को changes किया गया इधर उधर बाकी दोस्तों यहां पर से redmi की branding है यहां poco की branding है इसके अलबा दोस्तों अगर मैं आपको नीचे के तरफ से दिखाओ देख सकते हो same आपको placements देखने को मिलते हैं top की बात करते हैं exactly same है कोई भी अ बोटिस किया कि यार यह device में बस किल 2GB RAM extra अगर आप लगाते हो तो यह बन करके आ जाता है price exactly same है क्योंकि यह 6GB के साथ आपको देखने को मिल रहा है वैसे यहां पर मैंने दोनों स्मार्टफोन का एक detail comparison tech guide style में भी किया है तो आप यहां पर i button पे click करके देख सकते हैं आपक करके मिल रहा था तो मुझे यह चीज काफी बहतरीन लगा साथी साथ दोस्तों यहां पर से camera को भी मैंने test कर लिया है तो camera interface की बात कर लेते हैं यहां पर से आप देख सकते हैं typical जो आपको MIUI में मिलता है same यहां पर functionality मिलती है और more option में दोस्तों अगर आप जाओगे तो यह तो मैंने normal room light condition में देखो यह picture निकाला था मेरा studio light में तो यह बहुत ही ज्यादा soft निकल के आया picture मतलब आप देख सकते है detailing नहीं के बाराबर आपको मिल रही है क्योंकि यहां पर आपको 8 megapixel का जो selfie मिल रहा है वो बहुत average type का आपको result देगा यह चीज भी आप देख सकते है मैंने studio light condition में ही picture निकाली थी quality मतलब एकदम average है क्योंकि यहां पर कोई भी जादा detailing नहीं है बट यही चीज दोस्तो अगर आप बाहर जाकर के daylight में pictures निकालते हैं तो relatively यहां पर आप देख सकते हैं detailing थोड़ी सी जादा आपको देखनी को मिलती है बट room light condition में यह चीज उतन में अच्छा result आया और beauty off करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं और जादा detailing है तो definitely बाहर पर अगर आप selfie निकालते हैं तो अच्छा result मिलेगा बट room light condition में उतना अच्छा selfie नहीं निकल के आया था इसके अलावा दोस्तों मैंने 48 megapixel mode को भी test किया था तो आप देख सकते यह है 48 megapixel का mode और इसके अलावा दोस्तों यह है normal mode तो बहुत जादा का फरक नहीं है लेकिन हाँ sizes में फरक मिलता है यह 6 MB का photo है यह लगबग 16 MB का photo है तो अगर आप 48 megapixel स्विच करोगे तो definitely आपका जो storage है वो भर जाएगा यह आप देख सकते है 48 megapixel है यहां पर थोड़ी detailing जादा है और normal जो आपको मिल रहा है 13 megapixel उसमें थोड़ी कम detailing आपको देखने को मिलती है यही पर दोस्तों back camera से मैंने कुछ और samples निकाले थे normal जो मेरा studio light condition है उसी के अंदर तो आप देख सकते हैं back camera इसका अच्छा performance देगा आपको दिक्कत नहीं आएगी बड़ वही है कि front camera से अगर आप निकालते हो picture तो थोड़ा softness का आपको सामना करना पड़ेगा और बाकी दोस्तों अगर आप video graphic के हिसाब से सोच रहे इस device को लेने के लिए तो I will recommend कि कोई और device देखना क्योंकि आर इसमें आपको उतना अच्छा video quality देखने को नहीं मिलता है to be very honest अब देखो इसको आप definitely देख सकते हैं but यहाँ पर camera उतना तगड़ा आपको नहीं मिलेगा खासकर front की बात करते हैं और video के हिसाब से यह phone अच्छा नहीं है साधी साथ अगर आपको hardcore experience चाहिए होगा gaming के हिसाब से तो again मैं आपको recommend करूँगा कि इसी का बड़ा भाई Poco M2 Pro आपको मिलत है जहाँ पर glass back panel है वहाँ पर दोस्तों आपको processor अच्छा मिलेगा cameras अच्छे मिलेंगे तो उसके तरब भी आप देख सकते हैं but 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 अगर आपका budget 10-11,000 के आसपास होगा तो इसको भी आप checkout कर सकते हैं मैं आपको recommend करूँगा कि मेरे जितने भी comparison वीडियो है उसको आप लग जाएगा वैसे इसका detail review भी आने वाला है चैनल पर तो आप चैनल को subscribe कर सकते हैं और इस device को अगर आपको खरीना होगा तो description box में link मिल जाएगा आप चाहो तो जाके checkout कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगओगा तो like करना, share करना और चैनल पर नहीं होगे तो subscribe भी कर लेन तो मैं हूँ आपका दोस्ता बीजीत मिलता हूँ आपसे नेक्स वीडियो में, thanks a lot for watching